जोधपुर, ये शहर Rajasthan की सन सिटी कहलाता है। इसे मरुभूमि भी कहा जाता है, यानी बंजर रेतीली ज़मीन। लेकिन यहाँ के सांगासनी गांव में एक युवा दंपति इस सूखे बंजर रेगिस्तानी इलाके को वन भूमि में तब्दील कर रहा है।
So if we call forest, everything imagine, everyone imagines like it's all green, it should be like that, it should be green wall kind of thing.
जब हम जंगल की बात करते हैं तो सभी समझते हैं हरा भरा होगा, लेकिन यहाँ जंगल उस तरह का नहीं है।
And that's not how the forest exists out.
यहाँ उग सकने वाली कुदरती वनस्पति है छोटे पेड़ पौधे और कांटेदार झाड़ियां।
So the potential natural vegetation of this space was mostly grasslands and shrublands and thorny.
हम चाहते थे कि जब लोग इसका नाम लें तो एक खास छवि उभर कर आए, इसलिए हमने इसे मरुवन कहा है।
We wanted it to be like when we people take the name of it, generate a certain image in their head.
रेगिस्तान का जंगल जो हरा नहीं भूरा होता है, सफ़ेद और घने बितान वाले पेड़ इस जंगल में, इस मरुवन में बहुत कम होते हैं।
And that's why we called it Maruvan, the forest of the desert. It's not, it, it won't be green, it's mostly brown. Uh, it's white and different, distinct, and it's very scattered canopy forest.
1930 के दशक में जोधपुर के महाराजा ने सूखे से बचे रहने वाले मैक्सिकन पौधे के बीजों का छिड़काव कराया था। उससे ज़मीन तो हरी भरी हो गई थी, लेकिन देसी पौधे भी नष्ट हो गए थे। ये पौधे यहाँ करोड़ों सालों से उग रहे थे। फिर 2018 में सामाजिक उद्यम एफ्रोस्ट ने अपने वृक्ष विशेषज्ञ गौरव और उनकी सहयोगी व पत्नी वर्षा को Rajasthan भेजा। गौरव और वर्षा गुर्जर का काम था थार रेगिस्तान के इस कोने में फिर से जंगल उगाना।
As soon as we removed it, there was a specific species of grass that came, dab, we people call it dabra here.
जैसे ही हमने उसे हटाया तो घास की एक खास प्रजाति उगाई। लोग उसे डाबड़ा कहते हैं।
And as soon as that species of grass came, we saw weaver birds coming.
उस घास के पनकते ही बया आ गईं। आप यहां घोंसले देख सकते हैं और अंदर तो बहुत सारे हैं।
You see the nest here at right in front, and there is a whole bunch of colony of weaver birds.
बया सिर्फ इसी घास से अपना घोंसला बनाती है।
Weaver birds make the, their nest only using that.
एक परदेसी प्रजाति को हटाने भर से मरुवन में ecosystem फिर से बहाल हो गया।
So just by removal of non-native species, the ecosystem started to bounce back, it started to come back.
उन्हें मेक्सिको से आए घुसपैठी पौधे से छुटकारा भी पाना था और ऊपरी मिट्टी को और लचीला भी बनाना था। लेकिन जब पौधे हटा दिए गए तो मौसमी बाढ़ से बचाव के लिए स्थानीय पौधे लगाना और ज़रूरी हो गया।
This is a floodplain area because floods have been, floods are natural phenomena and they have been keep happening for millions of years and they will keep happening for coming millions of years.
दरअसल ये फ्लड प्लेन का यानी कछार का इलाका है। यहाँ सालों से बाढ़ आती रही है, लेकिन उससे निपटने के लिए बैर और खैर जैसी प्रजातियां लगाई गईं।
But the counter to them in the ecosystem or the landscape were these species like ber and kher.
ये एक बहुत गहरी जड़ों वाला पेड़ होता है जो मिट्टी को थामे रखता है और इलाके में पानी का भराव नहीं होने देता।
It's a very, very deep-rooted species which will hold the soil. It wouldn't allow the liquefaction of the entire landscape.
मरुवन खारे पानी की दो नदियों मिथड़ी और लूनी के बीच आबाद है। दोनों नदियां रेगिस्तानी जंगल के काम नहीं आती। ऐसे में एक भरोसेमंद जल स्रोत बनाने की जरूरत थी। इस इलाके में हर साल मानसून में 300 मिलीमीटर बारिश होती है। गुर्जर दंपति ने इस बरसाती पानी का इस्तेमाल करने का फैसला किया। नए जंगल के पास तालाब खोदे गए, जिससे साल भर मिट्टी को नमी मिलती रही।
So yeah, so this is the pond that we created, and, uh, uh, so it was in a way that we wanted to have a network of ponds and canals on this entire land, so we We don't have to depend on irrigation.
ये तालाब हमने बनाया है। हम इस पूरी ज़मीन पर तालाबों और नहरों का जाल बनाना चाहते थे ताकि सिंचाई पर निर्भर न रहना पड़े। जैसे कि इस तालाब की बात करें, इस तालाब के लिए नमी का स्तर यहाँ तक आ जाएगा।
Suppose if you see this pond here, the moisture level would be reaching till So if we are able to create these kinds of ponds on our site, we will be having several moisture zones, and based on that vegetation, we would also be planting.
अगर हम यहाँ कई सारे तालाब बना दें तो हमारे पास बहुत से नमीयुक्त क्षेत्र हो जाएंगे। इस आधार पर हम कुछ वनस्पति उगाएंगे और इस स्तर की नमी से कुछ वनस्पति खुद ब खुद उगाएगी।
Some of the vegetation would also come on their own based on this, uh, uh, moisture levels.
चार साल में एफ्रोस्ट ने इस रेगिस्तानी ecosystem में करीब 40 देसी पौधे फिर से उगा दिए हैं। इसके लिए उन्होंने जंगल को फिर से उगाने की लोकप्रिय जापानी तकनीक Miyawaki अपनाई।
What Dr. Miyawaki says is to bring back the potential natural vegetation of that area.
इस इलाके की कुदरती वनस्पति में सत्तर फीसदी घास और तीस फीसदी झाड़ियां हैं।
The potential natural vegetation of that in this area is 70% grasses and 30% shrubs.
तो ऐसा नहीं है कि दक्षिणी हिस्से में या मध्य भारत में जो Miyawaki का जंगल होगा वैसा ही जंगल यहाँ भी दिखेगा।
So it's not like if you see a Miyawaki forest in southern region or central India, it would look same here.
लिहाजा जो पेड़ हमने लगाए हैं ये झुंड की तरह हैं।
The trees or the communities that we have planted, it's like a cluster.
एक बड़े पेड़ के आसपास दस पंद्रह झाड़ीदार पौधे होंगे, फिर उन झाड़ियों के आसपास बीस पच्चीस किस्म के घास और दूसरे पौधे उगाए जाएंगे।
So it will be just one tree. Around that there will be 10 to 15 shrubs. Around that there will be, uh, 20 to 25 grasses and other seedlings that will be planting.
Project का दूसरा मुख्य हिस्सा रहा है स्थानीय लोगों और नए जंगल के बीच संपर्क कायम करने का। जैसे नए जंगल के भीतर बेकार पड़े कुएं को फिर से चालू करना और उसका पानी गांव वालों के साथ बांटना। जब स्थानीय लोगों ने पाया कि प्रोजेक्ट से उन्हें फायदा है तो वो भी उसमें शामिल हो गए।
मैम इसमें हमने चूने का प्लास्टर करने के बाद में हमें इसमें एक तो अपन को पानी का फ़ायदा अच्छा मिलता है, जो पानी है वो छन के आता है और पानी भी अच्छा रहता है इसके अंदर। और दूसरी बात जो भी है इसमें दीमक वगैरह जो भी है कीड़े वगैरह इस पानी में इसमें नहीं लगते हैं। और चूने के प्लास्टर के बाद में हमें ये भी पता लगा कि इसका जो नीचे वाला पानी है वो अंदर से अपने ऑटोमेटिक आ रहा है, नीचे से कुआं अपना पूरा कच्चा है, ऊपर का प्लास्टर चूने का है।
गुर्जर दंपति ने तेजी से फैलते जंगल के संरक्षक के रूप में गांव वालों को जोड़ा। उन्होंने महिलाओं को देसी और घुसपैठी पौधों में अंतर कर पाने की ट्रेनिंग दी। इस तरह वो प्रोजेक्ट की कामयाबी में सक्रिय भूमिका निभा सकती हैं।
ये पहली मैं बीज नहीं तोड़ते था, एन पे हमें तोड़िया बीज तो भेड़ा करिया, भेड़ा करके खट्टा कर दिया। पहली मैं नहीं करता था बीज, वो भैया सिखाया था तो तोड़िया बीज एन भेड़ा करिया, हम खट्टा कर दिया।
यहाँ औरतें जंगल में गांव वालों के मिलने बैठने की जगह बना रही हैं। गाय के गोबर और मिट्टी की मदद से इसे तैयार किया जा रहा है। रेगिस्तानी तपिश में ये पारंपरिक तरीका बड़े काम का है। ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर के रूप में वर्षा गुर्जर ने स्थानीय कला और कारीगरी को बढ़ावा देने के लिए लोकल सामग्रियों का इस्तेमाल करने वाले अभियान शुरू किए हैं।
बेसिकली ये मुझे एक आर्ट लगता है, यूज़फुल बना सकते हो और कितने कम रिसोर्सेज आप यूज़ कर सकते हो। तो हाँ, ये एक इन लोगों से, उनके साथ रह के, उनसे बात करके ये पता चला कि हाँ, ये सारी चीज़ें हम खुद कर भी सकते हैं।
मरुवन एक मिसाल है कि कैसे एक समग्र तरीके से बर्बाद इकोसिस्टम को फिर से खड़ा किया जा सकता है, जिसमें पानी, मिट्टी, वनस्पति, वन्य जीवन और लोग सब काम आते हैं। आबाद होते जंगल की अहमियत स्थानीय समुदाय समझ चुका है। लोग इस इकोसिस्टम की देखभाल ऐसे करते हैं जैसे खुद की ज़मीन हो।